Hello friends, welcome once again in our YouTube channel Techno Rajasthan. नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Techno Rajasthan में। तो दोस्तों इस वीडियो में अपन बात करेंगे राजस्थान पटवारी भर्ती 2019 को लेकर। आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना आ रही है 9 अप्रैल 2019 के दिन। तो अपन देखते हैं डिटेल्स के साथ इस न्यूज़ के बारे में क्या इसमें बता रखा है। जो 5000 से ज़्यादा पद खाली है एंड जो 2000 से ज़्यादा पदों पर होगी भर्ती। तो दोस्तों अपन देखते हैं डिटेल्स के साथ कब तक ये वैकेंसी आ जाएगी और इसमें क्या क्या बता रखा है, ठीक है। एंड दोस्तों आप सभी के काफ़ी टाइम से कमेंट आते हैं कि जो पटवारी भर्ती है उसके अंदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो दोस्तों आप सभी को बताना चाहूँगा जो स्नातक पास है एंड जिन्होंने आर एस सी I T का कोर्स कर रखा है वो सभी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसमें जो पदों की संख्या आपकी रहने वाली है 2000 से ज़्यादा पदों पर इस वैकेंसी का विज्ञापन जल्द ही निकाल दिया जाएगा और कब आएगा वो भी इसी वीडियो में मैं आप सभी को बता दूंगा। तो इसके लिए जो जिन्होंने बीए कर रखा है, बीटेक, बीसीए, बीकॉम एंड जो फाइनल ईयर वाला है, अपेयरिंग वाला है, वो भी कर सकता है। तो आपके पास एक जो नॉर्मल डिग्री होनी चाहिए किसी के भी अंदर एंड साथ ही में आपको जो कंप्यूटर कोर्स आपके पास होना चाहिए आर एस सी I T, ठीक है। एंड जिन्होंने बीटेक कंप्यूटर साइंस के अंदर कर रखा है उनको जो इसकी ज़रूरत नहीं है आर एस सी I T के, एंड जो बी सी ए वाला है उनको भी ज़रूरत नहीं है। जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले हैं उनको आर एस सी I T की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। तो आप सभी देख सकते हैं ये न्यूज़ आ रखी है पटवारी भर्ती 2019 को लेकर। पटवारियों के 5000 पद खाली एक साल से अटकी हुई है भर्ती, 2000 पदों पर भर्ती, ठीक दोस्तों। आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं वर्तमान में जो पटवारी के 5000 पद खाली है एंड 2000 से ज़्यादा पदों पर ये वैकेंसी आपकी अटक रखी है। तो अपन देखते हैं इस न्यूज़ को जूम करके क्या इसमें बता रखा है। तो आप देख सकते हैं प्रदेश भर में पटवारियों के 5000 से अधिक पद रिक्त पड़े हैं, लेकिन राजस्व मंडल में 2000 पटवारियों की भर्ती का मामला एक साल से अटका पड़ा है। एक साल पहले राजस्व मंडल ने जो राज राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को भर्ती की अनुशंसा भेजी थी, लेकिन तब एक एमबीसी आरक्षण को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं होने के कारण बोर्ड ने इसको वापस लौटा दिया था, क्योंकि जो एमबीसी आरक्षण था 1% दे रखा था उस टाइम, एंड इसमें जो सीटों का वर्गीकरण, जो पदों का वर्गीकरण सही तरीके से नहीं था, तो इसीलिए इसमें टाइम लग गया, ठीक है। तब से राजस्व मंडल ने इस भर्ती भर्ती की प्रक्रिया को शुरू करने को लेकर कोई कदम आगे नहीं बढ़ाया। ठीक दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और पिछले साल राजस्व मंडल ने 2000 पदों के लिए चयन चयन बोर्ड को अनुशंसा भेजी थी, लेकिन एक लेकिन एमबीसी आरक्षण को लेकर एक ऐसा पेंच फंसा कि भर्ती प्रक्रिया शुरू ही नहीं हो पाई। एंड जो राजस्व मंडल ने तब जिलावार होने वाली इस पटवार भर्ती में एमबीसी कैटेगरी के 2000 में से केवल एक पद एक पद आरक्षित किया गया था। तो 2000 में से 1% इसमें रखा गया था एंड जो 1% आरक्षण दिया जा रहा था, ठीक है। तो इसके इस हिसाब से जो आपके एमबीसी के हिसाब से 20 पोस्ट होनी चाहिए थी, लेकिन जो नोट विज्ञप्ति बनी थी उसमें सिर्फ एक ही पद एमबीसी का रखा गया था, तो इसीलिए इसमें टाइम लग गया था। एंड इस कारण चयन बोर्ड चयन बोर्ड है जो RSMSSB ने भर्ती की फाइल लौटाते हुए है इस मामले पर स्थिति स्पष्ट करने को कहा। जो राजस्व मंडल को फिर से फाइल भेज दी और कहा कि आप जो सही से सीटों का वर्गीकरण कीजिए। तो दोस्तों आपको पता है जो राजस्थान सरकार ने अब एमबीसी का आरक्षण बढ़ा दिया गया है, पाँच फीसदी हो गया है एंड जो स्वर्ण आरक्षण है जो भी दिया गया था दस प्रतिशत, तो इन दोनों को मिलाकर नई भर्ती का जो तैयारी की जा रही है, नई फाइल बनाई जा रही है जिसमें एमबीसी को पाँच प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा एंड जो आपका स्वर्ण आरक्षण है इसको 10 प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। एंड इसके बाद जो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा एंड जैसे ही आचार संहिता आपकी ख़त्म होती है तो उसके बाद इस पर काम होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो एमबीसी को पाँच प्रतिशत एंड जो आपका स्वर्ण आरक्षण है ईडब्ल्यूएस को 10 प्रतिशत आरक्षण देकर जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को ये फाइल भेज दी जाएगी एंड उसके जो आपके चुनाव के एक से दो महीने के अंदर इस वैकेंसी का फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। एंड जो क्रम राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष बी एल जाटावत ने कहा कि पटवार भर्ती में आरक्षण पर स्थिति स्पष्ट होने के लिए हमने राजस्व मंडल को लिखा है और उनकी तरफ से कोई सूचना नहीं आई है। एंड जो राजस्व मंडल है जो अपने अजमेर के स्थित अजमेर के अंदर है, तो उन्होंने कहा है कि अभी जो आचार संहिता चल रही है जिसकी वजह से वो थोड़ा सा बिजी है और अपने इस काम को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं। तो जैसे आपके इलेक्शन कंप्लीट होता है पार्लियामेंट के लोकसभा के इलेक्शन, तो उसके बाद ये वैकेंसी निकाल दी जाएगी, एक से दो महीने के अंदर ये वैकेंसी आपकी कंफर्म आ जाएगी, ठीक है। 2000 से ज़्यादा ये रहेगी। और आज की ये न्यूज़ है दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर की, ठीक है दोस्तों। तो आप सभी देख लीजिएगा और इस न्यूज़ के लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जल्दी ये वैकेंसी आप सभी के लिए आने वाली है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आएगा एंड पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर Subscribe करेगा। और आप हमसे Facebook, Twitter, Instagram पर जुड़ सकते हैं, इसकी लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you so much and best of luck.